डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 8 June 2023 थर्सडे यानी कि गुरुवार के दैनिक राशिफल के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। राशिफल पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त से नजर डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में ओम विष्णवे नमः अवश्य लिखकर जाएगा। पंचांग इस तरह से है। तिथि रहेगी पंचमी, नक्षत्र श्रवण, योग इंद्र कर्ण कौलव और वार रहेगा गुरुवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 5:23 AM पे उदय होकर अस्त होंगे 7:18 PM पर। चंद्रमा मकर में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा श्रवण। सूर्य महाराज वृषभ में रहेंगे, उनका नक्षत्र रहेगा रोहिणी। विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 4:02 AM से 4:42 AM, Abhijit मुहूर्त 11:52 AM से 12:48 PM और अमृत काल 9:28 AM से 10:56 AM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 2:05 PM से 3:49 PM और गुलिक काल 8:51 AM से 10:36 AM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार विष्णु चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे राशिफल पर और शुरुआत करेंगे मेष के। मेष, दिन आज का आपका ठीक ही दिख रहा है। थोड़ा सा खर्चे बढ़ सकते हैं और सेहत बिगड़ सकती है। आ, कुछ रुके हुए कार्य पूर्ण होते हुए दिख रहे हैं। अच्छा, कोई चीज़ अटक रही है या कोई चीज़ आप इग्नोर कर रहे हैं, डिले कर रहे हैं, उस कार्य को जल्दी से जल्दी पूरा कर लीजिए क्योंकि उसके कारण आगे चलकर नुकसान होगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, बिल्कुल मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। किसी से कुछ संबंध बिगड़ गए थे उनको ठीक करने का दिन है। करियर के हिसाब से थोड़े भ्रमित रहेंगे, गलतियां हो सकती हैं। बिजनेस, थोड़ा सा अपने दुश्मनों से बच के रहें। अगर कोई ऐसे लोग हैं जो आपके बिजनेस का अच्छा नहीं चाहते, इवन कॉम्पिटिटर्स, आज थोड़ा कुछ गड़बड़ करने का प्रयास कर सकते हैं। अगर आपका बड़ा बिजनेस है तो अपने एम्प्लॉयज़ पर भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। लव लाइफ के हिसाब से आज यात्रा के योग शायद बन सकते हैं। अगर ऐसा मौका आता है तो अवश्य अपने पार्टनर के साथ जाइएगा। वैवाहिक जीवन, अब बहुत कन्फ्यूजन चल रही है दोनों के बीच में, इस कन्फ्यूजन को दूर करना होगा। स्टूडेंट्स के हिसाब से अपनी ऊर्जा को सही डायरेक्शन में लगाइएगा, गलत डायरेक्शन में जाती हुई दिख रही है। सेहत के हिसाब से कोई हार्मोनल प्रॉब्लम है तो दिक्कत होगी। सर्वाष्टक में आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है तो ठीक है, थोड़ी तबीयत खराब हो सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी को एक घी का दिया अर्पण करके विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक आपका 4, कलर है ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। टॉरस, वृषभ, दुश्मनों से बच के रहें। दिन बहुत अच्छा है, लेकिन ऐसे लोग जो आपसे ईर्ष्या रखते हैं, आज वो कुछ गड़बड़ करने का प्रयास कर सकते हैं। कुछ सरकारी कार्य अटक रहे थे उनको पूरा कर लीजिए। आध्यात्मिक तरह, आध्यात्मिकता की तरफ जाने का प्रयास कीजिएगा। ऐसा लग रहा है कि कोई राह नहीं मिल रही, चाहते तो हैं कि एक आध्यात्मिक कनेक्शन बने, ईश्वर के प्रति थोड़ा आस्था भी बढ़ रही है, लेकिन कोई राह नहीं मिल रही, कोई गुरु शायद नहीं मिल रहा। ढूंढिए, गुरु मिलना कोई आसान चीज़ नहीं होती, लेकिन प्रयास करते रहिए। ऐसा लग रहा है कि एक आध्यात्मिक जर्नी आपकी स्टार्ट होने वाली है। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल कर सकते हैं। जीवन में आज उत्साह थोड़ा बढ़ता हुआ दिख रहा है और इस ऐसे समय का लाभ उठाना चाहिए, क्योंकि जब व्यक्ति उत्साहित होता है, पॉजिटिव होता है, तो अच्छे कार्य कर पाता है। करियर के हिसाब से अगर जॉब ढूंढ रहे हैं नहीं, तो थोड़ा सा उसमें एक्टिव आपको रहना पड़ेगा। अभी बहुत कॉन्शियसली आप जॉब नहीं ढूंढ रहे, एक्टिवली आप जॉब नहीं ढूंढ रहे, बस चाहते हैं, थोड़ा सा एफर्ट्स लगाइए। बिजनेस के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है। फर्नीचर से संबंधित कुछ कार्य है, इंटीरियर से संबंधित कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, यहाँ पे सब कुछ ठीक ही दिख रहा है, लेकिन एक दूसरे को समय नहीं दे पा रहे, इस पर काम कीजिएगा। वैवाहिक जीवन, सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ रहा है आपके अंदर और इसका प्रभाव दिख सकता है। स्टूडेंट्स, ओवर थिंकिंग तंग करेगी। सर्वाष्टक आपका लाभ स्थान बली है तो ठीक है, दिन अच्छा ही जाएगा, कुछ ना कुछ लाभ प्राप्त होगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी को दो घी के दिए अर्पण करके ओम विष्णवे नमः मंत्र का सत्ताईस बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका व्हाइट, भाग सॉरी कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। जेमिनाई मिथुन, अत्यंत लाभकारी दिन है। कुछ वाणी से संबंधित आप कार्य करते हैं, कुछ स्पीच से संबंधित काम करते हैं, जहाँ पे आपको प्रेजेंटेशन देनी होती है, तो बहुत अच्छी ऊर्जा आज रख रही है। एक आकर्षण आपके व्यक्तित्व में दिख रहा है, कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहेगा। बहुत शुभ दिन है, लाभ उठाइएगा। आज अपनी ही सीमाओं को तोड़ते हुए दिख रहे हैं, अपने कंफर्ट जोन से निकलते हुए दिख रहे हैं। कुछ सरकारी कार्य अटक रहे थे, अवश्य पूरे हो जाएंगे। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। करियर के हिसाब से अब बहुत अच्छा दिन है, बस अपनी ऊर्जा को सही डायरेक्शन में लगाइएगा। बिजनेस के हिसाब से आपका प्लानिंग, आपकी प्लानिंग सब कुछ बहुत सही है, बस समय है कि उसको इम्प्लीमेंट करने का। आप बस प्लानिंग करते रहते हैं लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं करते और समय निकल जाता है आपसे। लव लाइफ के हिसाब से थोड़ा केयरिंग एक स्वरूप दिखाइए अपने पार्टनर को, शायद उसकी कमी है और वो एक्सपेक्ट करते हैं। वैवाहिक जीवन ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, बस थोड़ा शांत रहिएगा। आजकल आप थोड़ा सा ईगोइस्टिक हो गए हैं, शायद इसका आपको पता नहीं चल रहा। स्टूडेंट्स के हिसाब से अच्छा दिन है, भाग्य साथ देगा। सेहत के हिसाब से आंखों की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक के हिसाब से दसवां स्थान बली है, तो बहुत अच्छा दिन है आज का अपने कार्य पूर्ण करने के लिए। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका आठ, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। कैंसर, कर्क, दिन ठीक है, बल्कि मैं कहूँ तो दिन बहुत अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा।
बस अपनी सेहत पर, मानसिक सेहत पर ज़्यादा आपको काम करना पड़ेगा। ऐसा लग रहा है कि बहुत एग्जॉस्टेड है। मेंटल जो एग्जॉशन होती है वो बहुत व्यक्ति को तंग करती है और प्रॉब्लम ये होता है कि हमें पता ही नहीं चलता कि हम मेंटली एग्जॉस्टेड हो गए। आजकल का समय इतना है कि हमें, हम ऑनलाइन इतना रहते हैं, गैजेट्स के साथ इतना इन्वॉल्व रहते हैं, डिस्ट्रैक्शंस इतनी होती है, हमारा मस्तिष्क थक जाता है, भले ही बॉडी वो ना दिखाए और हम समझ नहीं पाते कि प्रॉब्लम क्या है। तो थोड़ा सा अपने आप को मेंटली रिलैक्स रखिए, दो तीन दिन का ऑफ ले लीजिए, कहीं छुट्टी पे चले जाइए, अपनी रोज़मर्रा की चीज़ों से हटकर कुछ कीजिए, उसकी आवश्यकता बहुत दिख रही है। अदरवाइज़ इसके कारण क्या हो रहा है कि आपके अंदर एक स्लोनेस भी आ गई है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, करियर के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है, आप पर विश्वास लोगों का बढ़ेगा। बिजनेस के हिसाब से उससे भी अच्छा दिन है, पैसा आता हुआ दिख रहा है। अगर आप फैशन इंडस्ट्री, कॉस्मेटिक्स से जुड़ा, कपड़ों से संबंधित कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ शांत रहिएगा, आज थोड़ा सा शांत रहना है, अदरवाइज़ कहीं का गुस्सा कहीं पर निकल सकता है। वैवाहिक जीवन तो ठीक है, एक बैलेंस लाने के लेकिन आवश्यकता है। कभी-कभी कुछ आप ऐसी चीज़ें अपने लाइफ पार्टनर से कह देते हैं जो आप कहना नहीं चाहते, मतलब कि अर्थ कुछ और होता है, आपके मुख से कुछ और निकल जाता है। इस पर काम कीजिए। स्टूडेंट्स अपने ऑप्शंस अपने जीवन में थोड़े खुले रखिए। सेहत के हिसाब से आंखों की प्रॉब्लम और फीवर हो सकता है आज, थोड़ी तबीयत शाम के समय में अचानक से बिगड़ सकती है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो ये बता रहा है कि दिन वैसे भाग्य का रह जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है दो, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। लियो सिंह, आज थोड़ा सा गुस्सा ज़्यादा दिख रहा है, थोड़ा सा एग्रेशन ज़्यादा दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि कई चीज़ों में हाथ डाल रहे हैं लेकिन असफलता कई जगहों से मिल रही है और वो फ्रस्ट्रेशन आज एग्रेशन में कन्वर्ट होगा। मैं यही कहूँगा कि देखिए, अगर प्रॉब्लम्स आती है, हम लोग क्या गलती करते हैं कि उसको एक ही तरह से सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। अगर एक तरह से काम नहीं बनता तो हमें तरीके बदलने पड़ते हैं और उसकी आवश्यकता इस समय आपके जीवन में दिख रही है। थोड़ा ईगो भी आज बढ़ेगा जिसका पर्सनल लाइफ पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल कर सकते हैं लेकिन बड़ा अमाउंट मत कीजिएगा। एक मैच्योरिटी की आवश्यकता है इस समय आपको अपनी लाइफ में। करियर के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है, भाग्य का साथ मिलेगा, कुछ कार्य अटक रहे थे पूरे होंगे। बिजनेस चेंजेस की बहुत आवश्यकता है, सोचते बहुत हैं, ओवर थिंकिंग बहुत करते हैं, ये बदलेंगे वो बदलेंगे, धरातल पर कुछ भी नहीं बदलते। लव लाइफ के हिसाब से जो मैंने ईगो वाली बात कही वो यहाँ पे दिख रही है, प्रॉब्लम्स हो सकती है। वैवाहिक जीवन, फिजिकल कंपैटिबिलिटी में अगर इश्यूज आ रहे हैं, इसको नकारिए मत, इसको इग्नोर मत कीजिए। स्टूडेंट्स, रोमांस आदि की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान जा रहा है, ठीक है, गलत नहीं होता, एक एज होती है, लेकिन ऐसा नहीं कि वही सब कुछ होता है। थोड़ा स्टडीज़ पर ध्यान दीजिए। सेहत, लिवर की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है, तो ये दिन में अनिश्चितता तो अवश्य लेकर आएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत साठ प्रतिशत। कन्या वर्गो, लोगों को खुश करने का आजकल बहुत प्रयास कर रहे हैं कि मुझसे कोई दुखी ना हो, मैं सबको खुश कर दूं। और यकीन मानिए, जो व्यक्ति ऐसा ऐसी जोन में चले जाता है ना कि मुझसे सब खुश रहें, वो सबसे दुखी व्यक्ति बन जाता है। आप सबको खुश नहीं कर सकते, सब आपसे खुश नहीं रह सकते। ये एक तथ्य है, ये एक सत्य है, इसको मान लीजिए। आप बहुत सेंसिटिव भी आज रहेंगे, छोटी छोटी बातें चुभ जाएंगी। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि दूसरों के बारे में कम सोचिए, आज अपने ऊपर फोकस कीजिए, अपनी सेहत पर, अपने प्रायोरिटीज़ पर, अपने जीवन के कार्यों पर, उनको पूर्ण करने का प्रयास कीजिए। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, अपने विचारों में खुलापन लाना पड़ेगा। करियर, अगर बच्चों से संबंधित कुछ कार्य है, हेल्थ केयर इंडस्ट्री में आप जॉब करते हैं, एजुकेशन इंडस्ट्री में है, अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस, यहाँ पे प्रॉब्लम ये हो रही है कि आपके प्लान गलत साबित हो रहे हैं। मेरे हिसाब से जो भी आपकी प्लानिंग चल रही है ना, उसको, उसमें किसी और की भी राय लिया कीजिए, क्योंकि कभी-कभी होता है हमारा पर्सपेक्टिव गलत होता है या पूरा नहीं होता। तो यहाँ पे किसी और की मेंटल इनपुट्स की आपको आवश्यकता है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, चीज़ें अच्छी दिख रही हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। दूरियाँ आ गई थी तो आज नज़दीकियाँ आ सकती हैं, यानी कि दूरियाँ दूर हो सकती हैं। वैवाहिक जीवन, आ, ऐसा लग रहा है कि पैसों की बात पर आजकल बहस ज़्यादा हो रही है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है मनी मैनेजमेंट, आज वो टॉपिक मत छेड़िएगा। स्टूडेंट्स के हिसाब से आप बहुत कुछ करना चाह रहे हैं, लेकिन एक डायरेक्शन नहीं है, डायरेक्शन लेस से थोड़े दिख, दिख रहे हैं। सेहत के हिसाब से पेट की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, आज थोड़ा सा वक्त अपने चाहे तो निकटतम लोगों के साथ बिता सकते हैं, उनसे बातचीत कर सकते हैं। आपके लिए उपाय ये है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका दो, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। और सेहत पर ध्यान दीजिएगा, आज सेहत अचानक से बिगड़ सकती है। आ, ऐसा लग रहा है कि सही डायरेक्शन में जाते हैं लेकिन फिर इंस्पिरेशन की कमी हो जाती है। और यकीन मानिए आज के टाइम में इंस्पिरेशन ढूंढना या फिर सेल्फ इंस्पायर्ड रहना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इस पर काम कीजिए, मनी मैनेजमेंट पर भी काम कीजिए। ऐसा लगता है अगर पैसा आता भी है चला जाता है, उसको यूटिलाइज नहीं कर पाते। देखिए, धन का संचय, धन का मैनेजमेंट आज के टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जो लोग ये सोचते हैं कि धन इंपॉर्टेंट नहीं होता, वो कहीं ना कहीं जाकर जीवन में फिर पछताते हैं। तो अगर आपने रिसेंटली पैसा कमाया है या अगर आप अच्छी अर्निंग करते हैं, उसके संचय पर, उसके इन्वेस्टमेंट पर, कैसे पैसे से क्या पैसा कमाना है, इस चीज़ पर ध्यान देना शुरू कर दीजिए। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है, दिन अच्छा है। करियर, कंसल्टेशन बेस्ड कार्य है, लाभ होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, एक ही चीज़ आपसे कहूँगा कि थोड़ा सा अपने बिजनेस को सरल कर लीजिए, कॉम्प्लेक्सिटीज़ बहुत दिख रही हैं। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अपने पार्टनर के प्रति थोड़ा सा स्नेह भाव दिखाइए। ऐसा लगता है कि स्पेशली जिनका रिलेशनशिप लंबा चल चुका है, आ, मिलते हैं तो झगड़ते हैं, बस बहस करते हैं, इस चीज़ पर काम कीजिएगा। वैवाहिक जीवन तो ठीक है, लेकिन ओवर थिंकिंग से बचना है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कोई नया स्किल सीखिए। सेहत के हिसाब से गले के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, थोड़ा फ्रस्ट्रेशन अवश्य रहेगी, अपने दुश्मनों से बच के रहिएगा आज। उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत साठ प्रतिशत। वृश्चिक, आज थोड़ा डिप्लोमेटिक रहिएगा, आज थोड़ा सा मीठा बोलेगा, आज थोड़ा सा चीज़ों को मैनिपुलेट करके बोलिएगा, क्योंकि आज का ऐसा दिन है जब आपने सत्य को सत्य की तरह बोला तो प्रॉब्लम में पड़ जाएंगे, स्पेशली अपने प्रोफेशनल लाइफ में, इवन पर्सनल लाइफ में भी। कभी-कभी ऐसा दिन आता है कि हमारे आ, मन में बहुत कुछ चलता है, हम लोगों को कन्फेस करना चाहते हैं, सत्य बोलना चाहते हैं, लेकिन आज का समय ऐसा है कि लोग सत्य सुनना नहीं चाहते। तो आज थोड़ा सा डिप्लोमेटिक रह सकते हैं, अवश्य रह सकते हैं। इन्वेस्टमेंट तो बिल्कुल कर सकते हैं, बहुत अच्छा दिन है। आ, बहस बहस बिल्कुल अवॉइड कीजिएगा, आज का दिन बहस का है ही नहीं। जैसा मैंने कहा, अगर बहस हुई तो कुछ ऐसी चीज़ें निकल जाएंगी आपके मुख से जिससे संबंध खराब हो सकते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, हेल्थ केयर इंडस्ट्री में है लाभ होगा। बिजनेस, अगर ड्राई फ्रूट्स या फूड प्रोडक्ट से जुड़ा आपका कुछ बिजनेस है, लाभ होगा। लव लाइफ अच्छा दिन नहीं, आज झगड़े हो सकते हैं, पुरानी बातों पर गए तो बहुत बड़े झगड़े हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन, एक टॉक्सिसिटी सी आ गई है, ऐसा लग रहा है कि बस अपने लाइफ पार्टनर के नेगेटिव ही चीज़ों को देख रहे हैं और ये उनकी साइड से भी हो रहा है। ये देखिए हमारे ऊपर होता है कि हम एक व्यक्ति को किस नज़र नज़रिए से देखते हैं। हर व्यक्ति में पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं, ये हमारा अपना उस समय पर क्या जोन चल रहा है उसके हिसाब से हमें तय करना पड़ता है। अगर हम एक व्यक्ति के पॉजिटिव इम्पैक्ट, पॉजिटिव नेचर को देखेंगे ना, तो हर संबंध अच्छा होना शुरू हो जाएगा और इसका उल्टा भी एकदम सत्य है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत अच्छा दिन है आज का, बहुत अच्छा दिन है। लाभ होगा, काम बनेंगे, कुछ कार्य अटक रहे थे पूरे हो सकते हैं। सेहत, लोअर बैक में दर्द रहेगा, सर्वाष्टक। आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, ओवर थिंकिंग बहुत रहेगी। आपके लिए उपाय यह है कि विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका दो, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है आपका पचहत्तर प्रतिशत। धनु, बहुत रेस्टलेस रहेंगे, इतनी चीज़ें चल रही हैं आसपास कि आप समझ नहीं पा रहे कि किस पर ध्यान दे किस पर नहीं। वैसे आज का दिन अच्छा है, लेकिन मेंटली बहुत डिस्टर्ब रहेंगे, कभी खुशी कभी गम। आज का दिन ऐसा ही चलेगा, कोई अच्छी न्यूज़ भी आ सकती है और साथ में कोई बुरी न्यूज़ भी आ सकती है। आज जितना अपने मन पर, अपने इमोशंस पर कंट्रोल रखेंगे उतना आपके लिए सहजता रहेगी। जहाँ नहीं रह पाया ऐसा, जहाँ कंट्रोल नहीं कर पाए वहाँ पे प्रॉब्लम बढ़ेगी। इन्वेस्टमेंट नहीं कीजिएगा। करियर के हिसाब से अगर आप कंसल्टेशन बेस्ड, अगर आप टूरिज़्म से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। बिजनेस, शॉर्टकट्स बहुत ले रहे हैं और ये आगे चलकर नुकसान देंगे। लव लाइफ के हिसाब से बहुत शुभ दिन है, शुभतापूर्ण दिन दिख रहा है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ा सा अपनी वाणी में कटुता कम कीजिए। स्टूडेंट्स, अत्यंत लाभकारी दिन है, आज भाग्य का बहुत साथ मिलेगा। सेहत, हार्मोनल डिसऑर्डर, सर्वाष्टक। आपका चौथा स्थान बली है, तो हाँ इमोशंस पर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। मकर, बहुत अच्छा दिन है आज का। आज का दिन सकारात्मकता लेकर आता दिख रहा है। धन का लाभ हो सकता है। इसके साथ ही आ, कुछ कार्य जो आपके अटक ही गए थे उसमें कुछ उम्मीद ही नहीं बन रही थी, आज कोई ना कोई उम्मीद की किरण जागृत वापस हो सकती है। भाग्य का बहुत साथ मिलेगा, इन्वेस्टमेंट बिल्कुल कर सकते हैं। अगर कोई कार्य आपके अटक रहे हैं तो आप किसी की मदद लीजिए उसमें और उसको पूरा कर लीजिए। यहाँ पे थोड़ा ईगो दिख रहा है कि नहीं सारा कार्य मैंने ही करना है खुद, ये प्रॉब्लम देगा। करियर, फाइनेंस फील्ड से है, लाभ होगा। बिजनेस, ऐसा लग रहा है कि कोई, अगर आपका बिजनेस बड़ा है स्पेशली, कि कोई अपना ही है जो आपके बिजनेस में थोड़ा नुकसान करवा रहा है, वो आपके एम्प्लॉय हो सकते हैं, पार्टनर्स हो सकते हैं, सप्लायर्स हो सकते हैं, जो भी है। एक बार एनालाइज कीजिएगा कि अगर नुकसान हो रहा है तो क्यों नहीं, क्यों हो रहा है, प्रॉफिट बढ़ नहीं रहा तो क्यों नहीं बढ़ रहा, पोटेंशियल तक नहीं पहुंच पा रहे तो क्यों नहीं पहुंच पा रहे। लव लाइफ अच्छा दिन है आज का, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, बस फॉल्स कमिटमेंट मत कीजिएगा कि भाई यहाँ चलेंगे वहाँ चलेंगे डिनर चाहेंगे, अगर नहीं कर सकते तो झूठ मत बोलिएगा या गलत कमिटमेंट मत कीजिएगा। वैवाहिक जीवन तो अच्छा है, फ्यूचर प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स अच्छा दिन है, बहुत अच्छा दिन दिख रहा है स्टूडेंट्स के लिए। बस हाँ एक चीज़ कहूँगा, आज आप भी एनालाइज कीजिएगा कि और क्या-क्या कर सकते हैं, कैसे आगे बढ़ सकते हैं। सेहत, लिवर की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक आपका धन स्थान बली है, तो जैसा मैंने शुरू में कहा था कि धन के स्वरूप में कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। आपके लिए उपाय ये है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करके विष्णु जी को फलों का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका नौ, कल है आपका वायलेट, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कुंभ, कोई बड़ा निर्णय अगर लेना चाहते थे तो उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। पुरानी चीज़ों से निकलने का लेकिन प्रयास करना पड़ेगा अगर आगे बढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे एक प्रॉब्लम दिख रही है कि पास्ट को भूल ही नहीं पा रहे और उसके कारण आगे नहीं बढ़ पा रहे। जीवन में आज अथॉरिटी आती हुई दिख रही है, कुछ सरकारी कार्य भी आज पूरे हो सकते हैं, इन्वेस्टमेंट बिल्कुल कर सकते हैं। जो शाम का समय होगा वहाँ पे थोड़ा ध्यान देना है, वहाँ पे कन्फ्यूजन में आके कोई गलत निर्णय ले सकते हैं। करियर के हिसाब से अगर एजुकेशन फील्ड में है लाभ होगा, बिजनेस पैसा आता हुआ दिख रहा है, बहुत अच्छा दिन है, स्पेशली अगर आपका बिजनेस टूरिज्म इंडस्ट्री या हॉस्पिटैलिटी से जुड़ा कुछ है। लव लाइफ, एक दूसरे को समझना और पड़ेगा, यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग की प्रॉब्लम प्रत्यक्ष रूप से दिख रही है। वैवाहिक जीवन तो ठीक है आज का, लेकिन यहाँ पे भी वही कहूँगा जो शुरू में कहा था, पुरानी बातों पर मत जाइएगा। स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा दिन है, लेकिन दिन ही नहीं बल्कि आने वाला हफ्ता भी आपके लिए ठीक ही दिख रहा है, आने वाला समय आपके लिए अच्छा दिख रहा है, लेकिन अपनी ऊर्जा को थोड़ा सा आपको सही डायरेक्शन में लगाना है। सेहत के हिसाब से डाइजेस्टिव डिसऑर्डर, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका धन स्थान बली है तो धन के संबंध में अच्छा कुछ हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। पाइसिस मीन, बहुत अच्छा दिन है आज का। आज का दिन क्रिएटिव रहेगा। वैसे भी ये लोग बहुत क्रिएटिव होते हैं, तो जब ये अपने क्रिएटिविटी के टच में रहते हैं, जब इनको कुछ अच्छा अचीव उस फील्ड में हो जाता है या इन, इनको बहुत कोई क्रिएटिव आइडिया आता है, तो इनके जीवन में उत्साह बढ़ जाता है और वैसा ही दिन आज का आपके लिए दिख रहा है।
थोड़ा कंट्रोल लाइए, बस मुझे एक ही चीज़ की कमी दिख रही है, कंट्रोल नहीं है। वो कंट्रोल अपने जीवन में आप ले आएंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा सब कुछ। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, अगर आप डेटा से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस, यहाँ पे बस एक ही चीज़ मैं आपसे कहूँगा कि आपकी प्लानिंग और आपकी इम्प्लीमेंटेशन ज़मीन आसमान का फ़र्क है। प्लानिंग बहुत अच्छी है लेकिन इम्प्लीमेंटेशन बहुत ख़राब है। लव लाइफ के हिसाब से थोड़ा अथॉरिटेटिव होने का प्रयास कर रहे हैं, जो कि मेरे हिसाब से गलत होता है। एक बैलेंस होना चाहिए और रिलेशनशिप में, वैवाहिक जीवन में ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। वैवाहिक जीवन की जहाँ तक बात करें, थोड़ा सा अपने ऊपर विचार कीजिएगा, आज अपने ऊपर ध्यान दीजिएगा। स्टूडेंट्स, आज प्लानिंग का दिन है, बैठकर अपने फ्यूचर पर प्लान कीजिएगा। सेहत के हिसाब से, हार्मोनल डिसऑर्डर, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थान अत्यंत बली है, तो ये बता रहा है कि दिन बहुत अच्छा जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। तो यह था 8 जून का Rashifal. चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।